आपके साथ शेयर करूँगी एक बहुत ही healthy रेसिपी जो सर्दियों में रखेगी आपके स्वास्थ्य का पूरा ख्याल। हम सभी जानते हैं हल्दी के फायदे। ये joints pain यानी जोड़ों के दर्द में आराम देती है, एंटीसेप्टिक का काम करती है और इसका लगातार सही तरह से सेवन हार्ट डिजीज और cancer जैसी बीमारियों से भी बचाता है। साथ ही सर्दी के मौसम में सर्दी जुकाम और बुखार से भी बचाता है। तो क्योंकि सर्दी का मौसम आ रहा है तो हम बना रहे हैं कच्ची हल्दी के लड्डू, जिसका सेवन आपको सर्दियों में पूरी तरह से स्वस्थ रखेगा। तो चलिए लड्डू बनाना शुरू करते हैं, पर उससे पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नई recipes के अपडेट्स मिलते रहें। साथ ही अपने सुझाव मेरे चैनल पर कमेंट करके देना ना भूलें। तो चलिए रेसिपी के लिए इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं और अब इसे बनाना शुरू करते हैं। तो कच्ची हल्दी के लड्डू बनाने के लिए हम ले रहे हैं डेढ़ सौ ग्राम हल्दी। इन्हें अच्छे से धो लेंगे और इनका छिलका उतार लेंगे। अब इन्हें कद्दूकस कर लेंगे। तो हल्दी को हमने कद्दूकस कर लिया है। साथ ही एक कप बादाम को भी ग्राइंड कर लेंगे। अब एक पैन में घी लेंगे। तो एक कप घी में से टू टेबलस्पून घी हम पैन में डाल रहे हैं। फिर इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप गोंद। ये गोंद ऑलरेडी छोटे पीसेस में है तो इसे हम पैन में ऐसे ही डाल रहे हैं, लेकिन अगर आप बड़े पीसेस वाली गोंद काम में ले रहे हैं तो उन्हें छोटे पीसेस में तोड़ करके या ग्राइंड करके घी में फ्राई करें। गोंद को मीडियम फ्लेम पर अच्छे से फूलने तक फ्राई करना है। तो गोंद घी में फूल गई है, इसे हम पैन से निकाल लेते हैं। अब इसी पैन में तीन चार टेबलस्पून घी डालेंगे और इसमें कद्दूकस की हुई हल्दी डालेंगे। हल्दी को हमें मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए गोल्डन होने तक भुनना है। हल्दी भुन गई है, इसे पैन से निकाल लेंगे और अब पैन में बचा हुआ घी डालेंगे और इसमें डालेंगे एक कप गेहूँ का आटा। इसे मिक्स कर लेंगे और घी की क्वांटिटी थोड़ी सी ज्यादा है तो इसमें हम वन फोर्थ कप आटा और मिला रहे हैं। इसे भी अच्छे से मिला लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए ब्राउन होने तक सेकेंगे। जब आटा सिक जाएगा तब फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और एकदम लो फ्लेम पर इसमें हम डालेंगे बादाम का पाउडर और एक कप डेसिकेटेड कोकोनट। इसे भी हमें दो तीन मिनट तक भुनना है। फिर इसमें हम डालेंगे हल्दी और गोंद।
हल्दी और गोंद डाल करके भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम बिल्कुल लो रखनी है ताकि ये जले नहीं। अब इसमें हम डालेंगे गुड़। तो हम गुड़ अपने स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं। यहाँ पर हम पौने दो कप इसमें गुड़ मिला रहे हैं, यानी one and three fourth cup गुड़ इसमें मिलाएँगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग गुड़ की क्वांटिटी थोड़ी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और एकदम लो फ्लेम पर ही हमको गुड़ को मेल्ट होने देना है। और जब गुड़ भी मेल्ट हो जाएगा तो गैस बंद कर देंगे और इस मिश्रण को थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे। यानी मिश्रण इतना ठंडा होना चाहिए कि इसे हाथ लगाया जा सके, हाथ लगाने से हाथ जले नहीं। फिर जब ये मिश्रण थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो इसको हाथ से अच्छी तरह से एक बार और मिक्स कर लेंगे और फिर इस मिश्रण से थोड़ा सा हाथ में लेंगे और इस तरह से लड्डू बनाएँगे। तो कच्ची हल्दी के बहुत टेस्टी हेल्दी लड्डू बनकर के तैयार हैं। इन्हें आप बनाएँ, खाएँ, खिलाएँ और स्वस्थ रहें। साथ ही अपने अनुभव मेरे चैनल पे कमेंट करके जरूर शेयर करें। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ अगली बार। तब तक के लिए ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।